आकलन किये जा रहे थे, 36 ज़र में भाज़पा की सरकार बनेगी और ये कॉंग्रेस के लिए सबसे बरा तमाचा होगा। एकी सब्द था अब न सहीबो बदल के रहीबो। आम जनता के मन में ये बात घर कर गई थी। देखें, पूरे देश में नरेन मोदी के नाम पर सपच्ट रूप से जनता का समर्थन और विश्वास दिखा है। और यही कारण है कि आज जो पांच राज्यों के चुनाओं के नतीजे आ रहे हैं, जो सभी पड़े प्रदेश हैं, उसमें चार राज्यों के जो परिनाम आ रहे हैं, उस सभी परिनामों में भाजपा इस पश्टूप से बढ़ती हुँ दिख रही है। और सबसे आच्चा जनक पराम 36 गर से आएगा, अपने शिंतर ये पूरी तरह से जिस्परकार से बड़े बड़े आकलन किये जा रहे थे, 36 गर में भाजपा की सरकार बनेगी और ये कॉंग्रेस के लिए सबसे बड़ा तमाचा होगा। 36 गर के इंचार्ज भी आप लगतार दावे कर रहे तो क्या लगता है कि आश्टर जनक के लिए देखिए ये वहां का जनता का मूड था, एक सब्द था अब न सहीबो बदल के रहीबो, आम जनता के मन में ये बात घर कर गई थी, कि ये भेष्टाचारी सरकार है, ये किवल स्वयम के लिए सरकार चल रही है, ना उनने जनजाती समाज के लोगों की चिंता की, ना महिलाओं की चिंता की, ना OBC वर्क की चिंता की, किवल राजनिती को एक भावना का विशे बनाकर 36 गर वाद के नाम पर राजनिती की है, और 36 गर के लोगों को ही ठगने का काम किया, तो जनता ने उसका जवाब दिया है और मुझे पूरी उमीद है कि भातियंता पार्टी के स्पष्ट बहुमत बनेगी.